तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel bright future smart classes में। दोस्तों आज हम आ गए हैं एक नई वीडियो के साथ में, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसमें हम बताएंगे विश्व में सर्वाधिक बड़ा, छोटा, लंबा एवं ऊंचा, जो कि हर एग्जाम में एक या दो नंबर का आता ही आता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन इसमें देख लेंगे दोस्तों, देरी न करते हुए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है। पहला क्वेश्चन दोस्तों है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? दोस्तों वो महाद्वीप है एशिया महाद्वीप। कौन सा? एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। और इसके इम्पोर्टेंट तथ्य भी हम देख लेंगे जिससे कि बिल्कुल कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो जाए। दोस्तों इसमें देखेंगे महत्वपूर्ण तथ्य, एशिया महाद्वीप जो है वो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप और एशिया का जो क्षेत्रफल है वो बहुत ही अधिक है। दोस्तों यहाँ पर देखेंगे एशिया की अगर बात करेंगे तो एशिया महाद्वीप में विश्व के लगभग 60% यानी 60% जो जनसंख्या निवास करती है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पर है? एशिया महाद्वीप में निवास करती है। और अगर हम बात करेंगे एशिया महाद्वीप में, तो एशिया महाद्वीप में विश्व के सबसे ऊंचा पर्वत, विश्व में जो सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है दोस्तों? माउंट एवरेस्ट है, जो कि नेपाल में स्थित है, जिसकी ऊंचाई 8850 मीटर है। और ये भी कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये भी स्थित है एशिया में। तो सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम देख लेंगे दोस्तों। इसमें देखेंगे कि विश्व का सर्वाधिक जो बड़ा पठार, यानी अगर पठार की बात करेंगे, पठार के देश से सबसे जो बड़ा पठार है तिब्बत का पठार, वो भी एशिया में स्थित है और इसका क्षेत्रफल कितना है? 2 लाख वर्ग किलोमीटर दोस्तों इसका क्षेत्रफल है। विश्व की सबसे बड़ा जो ऊंचा पठार है पामीर का पठार, वो भी एशिया में ही स्थित है, जिसकी ऊंचाई है 4875 मीटर। और दोस्तों जिसे हम क्या कहेंगे, इसे हम विश्व की छत के नाम से भी जानते हैं। और इसके पश्चात में हम देख लेंगे एशिया से रिलेटेड और कुछ तथ्य। एशिया विश्व में सर्वाधिक, यानी एशिया जो है विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला अगर देश बात की जाए, चीन, भारत दूसरे नंबर पर जो भारत है वो भी एशिया में ही स्थित है। एशिया में अगर बात की जाए सबसे घनी आबादी वाला, घनत्व वाला जो शहर, जो देश है वो है सिंगापुर। विश्व की जो सबसे गहरी झील है बैकाल झील, जो रूस में पड़ती है, ये भी कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये भी एशिया में ही स्थित है। तो दोस्तों एशिया बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके हमने इंपॉर्टेंट की फैक्ट्स भी देख लिए। अब क्वेश्चन नंबर दूसरा दोस्तों देखते हैं, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप दोस्तों कौन सा है? तो वो है सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। कौन सा दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा महाद्वीप है।
सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। अब ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से जो रिलेटेड कुछ प्रश्न हैं उनको हम देख लेंगे। ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है, पहली बात ये देख लेंगे। ऑस्ट्रेलिया कहाँ पर स्थित है? तो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और ये मकर जो रेखा है उसी के बीचों बीच यानी मध्य से गुजरती है। अगर बात की जाए कि ऑस्ट्रे-, जो ऑस्ट्रेलिया इसकी खोज किसने की थी, तो इसकी खोज सबसे पहले जो ब्रिटेन के, जो ब्रिटेन के जो इंग्लैंड के जो कैप्टन कुक थे, इन्होंने सबसे पहले जो है ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया और इन्हें ही खोजकर्ता के रूप में जाना जाता है। और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेंगे। तो बात करें अगर इस महाद्वीप की, तो यहाँ पर 22 इस महाद्वीप में यानी एशिया जो, जो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया में 22 तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के मूल जो निवासी हैं उनको, मूल निवासियों को क्या कहा जाता है? एबोरिजिन्स के नाम से पुकारा जाता है। ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो यहाँ पर इस महाद्वीप का जो प्रमुख स्थल गिब्बन और विक्टोरिया है। ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश और the land of golden fleece और कंगारुओं का देश भी कहा जाता है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेंगे, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा जो महासागर है वो प्रशांत महासागर है। प्रशांत महासागर से रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन भी देख लेंगे इसमें। तो अगर हम प्रशांत महासागर की बात करेंगे तो ये दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसीलिए इसमें हम ऑप्शन नहीं लिखें। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? वो है प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर से जो रिलेटेड कुछ तथ्य हैं उनको देख लेंगे। प्रशांत महासागर समुद्रों के साथ धरातल का जो एक बटा तीन भाग इसमें स्थित है और इसका कुल क्षेत्रफल अगर बात की जाए तो सोलह करोड़ सत्तावन लाख तेईस हज़ार सात सौ चालीस वर्ग है। इसकी जो आकृति की बात करेंगे तो ये त्रिभुजाकार क्षेत्रफल में स्थित है दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे जिसमें विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो दोस्तों वो नगर है, सबसे बड़ा जो नगर है वो है लंदन, जो कि ग्रेट ब्रिटेन में है दोस्तों। कौन सा है? वो है लंदन, जो कि ग्रेट ब्रिटेन में स्थित है दोस्तों। अब इससे भी रिलेटेड हम कुछ प्रश्नों को दोस्तों देख लेंगे। अगर हम बात करेंगे लंदन की, तो लंदन क्या है? ग्रेट ब्रिटेन में स्थित है और यह विश्व के जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा नगर है, इसे कवियों का देश भी कहा जाता है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेंगे दोस्तों, विश्व के अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? अगर विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से देखेंगे सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो वो दोस्तों देश है रूस। कौन सा देश है? वो है दोस्तों तो दोस्तों रूस से पूछे जाने वाले क्वेश्चन, तो रूस की अगर बात की जाए, रूस की राजधानी क्या है, तो वो है रूस की राजधानी है कौन सी दोस्तों, वो है रूस की राजधानी है मास्को। रूस की राजधानी मास्को है। यहाँ पर अगर बात की जाए कौन सी मुद्रा चलती है, तो रूबल मुद्रा चलती है। यहाँ के संसद का नाम ड्यूमा है। और रूस और फिनलैंड के बीच में जो स्थित रेखा है मैन रहीम रेखा है। और इसकी गुप्तचर जो संस्था है, रूस की जो गुप्तचर संस्था है वो कौन सी है, तो वो है केजीबी, जीआरयू और जीएसएस। अगर हम राष्ट्रीय चिन्ह की बात करें तो ये है कौन सी है, हंसिया और हथौड़ा दोस्तों। अगर हम रूस के खेल की बात करेंगे, राष्ट्रीय खेल, तो वो है शतरंज। और इतना बड़ा रूस का क्षेत्रफल इतना अधिक है कि वहाँ पर लगभग 11 समय जोन है। कितने हैं दोस्तों, यहाँ पर बताया 11 समय जोन है। सोवियत संघ की जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो हुई थी 1922 में। कब हुई थी दोस्तों, 1922 में सोवियत संघ की स्थापना हुई थी। रूस में बैकाल झील भी स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेंगे, विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में आ चुका है, विश्व का सबसे छोटा देश। तो विश्व का सबसे छोटा देश है दोस्तों वेटिकन सिटी। कौन सा दोस्तों, वेटिकन सिटी। अब इसके इंपॉर्टेंट तथ्यों को हम देख लेंगे। वेटिकन सिटी इटली की राजधानी दोस्तों, कहाँ, इटली की राजधानी जो रोम है, रोम के अंदर स्थित एक छोटा सा देश है। कहाँ पर स्थित है ये, इटली और इटली की राजधानी रोम और रोम के जो अंदर एक स्थित छोटा सा देश है दोस्तों। वेटिकन सिटी में स्पेशली ईसाई धर्म के लोग रहते हैं दोस्तों। और वेटिकन सिटी का अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो इसका क्षेत्रफल 440 वर्ग मीटर है दोस्तों। एक जिस प्रकार से गांव एक मोहल्ला होता है उसी प्रकार से यह स्थित है। और अगर हम बात करेंगे वेटिकन सिटी की स्थापना की, तो स्थापना कब हुई थी, तो देख लेंगे वेटिकन सिटी की जो स्थापना केवल रोमन कैथोलिक चर्च के आधार पर हुई थी। और यहाँ पर सब जितने भी लोग हैं वो क्या ईसाई धर्म का पालन करने वाले हैं और सब ईसा मसीह का प्रतिनिधित्व करते थे, इसीलिए यह किसी राज्य के अधीन नहीं होने के लिए इसको बिल्कुल अलग कर दिया गया है। अगर बात करेंगे इसको ध्यान में रखते हुए इटली ने क्या किया, सेंट पीटर के महान मंदिर के आसपास जो भी ज़मीन थी 440 वर्ग मीटर की ज़मीन को पूर्ण रूप से स्वतंत्र कर दिया था। दोस्तों वेटिकन सिटी को यूएनओ द्वारा मान्यता मिल गई है और यहाँ की आबादी अगर देखा जाए तो लगभग 1000 नागरिक हैं यहाँ पर और यहाँ के सभी नागरिकों को किसी प्रकार का टैक्स नहीं देना पड़ता है। अब क्वेश्चन नंबर सात देख लेंगे दोस्तों, सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है। तो बहुत बिल्कुल इजी है दोस्तों, सर्वाधिक जो जनसंख्या है दोस्तों वो कहाँ पर है, वो है चीन में। अब चीन से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देख लेंगे दोस्तों। तो बात बात करेंगे दोस्तों सर्वाधिक निर्वाचक संख्या वाला देश कौन सा है, तो वो दोस्तों अपना देश है भारत।
भारत से संबंधित कुछ प्रश्न देख लेंगे। भारत की राजधानी दोस्तों क्या है? भारत की राजधानी है नई दिल्ली, जो कि 1911 में बनाई गई थी। भारत की जो मुद्रा है रुपया है। भारत की जो संसद का नाम संसद ही है। और इस यहाँ की राष्ट्रीय पशु क्या है? बाघ है। राष्ट्रीय फूल कमल है। और राष्ट्रीय खेल जो है वो दोस्तों है क्या? हॉकी है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेंगे, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है? सबसे जहाँ पर कम जनसंख्या पाई जाती है तो वो है अंटार्कटिका। क्या है दोस्तों? अंटार्कटिका में सबसे कम जनसंख्या पाई जाती है, तो ये हो जाएगा दोस्तों अंटार्कटिका। और इससे महत्वपूर्ण तथ्य, तथ्यों को हम देख लेंगे। तो दोस्तों न्यूनतम, न्यूनतम जो है अंटार्कटिका पर और अधिकतम, सबसे अधिकतम कहाँ पर दोस्तों है? सिंगापुर में। सिंगापुर, तो सिंगापुर से रिलेटेड कुछ हम तथ्य देख लेते हैं क्योंकि ये अधिकतर एग्जाम में आता है। तो सिंगापुर से रिलेटेड तथ्यों को देखेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर देखेंगे कि सिंगापुर को आधिकारिक तौर पर सिंगापुर गणराज्य की संज्ञा दी गई है दोस्तों। क्या कहा गया है इसको आधिकारिक तौर पर? क्या दोस्तों कहा गया है इसको? कहा गया है सिंगापुर को सिंगापुर गणराज्य कहा जाता है, जो एशिया के दक्षिण में इंडोनेशिया तथा मालदीव के बीच स्थित है दोस्तों। अगर बात करेंगे जो सिंगापुर को दोस्तों 31 दिसंबर उन्नीस को यूनाइटेड किंगडम से स्वतंत्रता मिली थी और 16 सितंबर उन्नीस को अपना जो विलय वो मलेशिया में करवाया था, लेकिन बाद में फिर 9 अगस्त 1965 को मलेशिया से अलग होकर के ये एक स्वतंत्र देश बना और आज बहुत ही उन्नति के पथ पर अग्रसर है दोस्तों। अब दोस्तों बात करेंगे विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप समूह कौन सा है, तो वो दोस्तों कौन सा है? वो है माजुली। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर है माजुली द्वीप समूह, जो कि भारत में स्थित है। और माजुली से रिलेटेड कुछ हम तथ्यों को देख लेंगे। तो माजुली द्वीप समूह दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप समूह है। यहाँ कहाँ, यहाँ कहाँ पर स्थित है दोस्तों? असम के डिब्रूगढ़ में स्थित है। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? असम के डिब्रूगढ़ में स्थित है माजुली। कौन सी नदी पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर। माजुली अब देश का नदी जिला भी बन गया है, नदी द्वीप जिला भी बन गया है। माजुली का कुल जो क्षेत्रफल की बात की जाए तो पाँच सौ बावन वर्ग मीटर है और 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ की जो आबादी है वो छः लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ चार है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेंगे दोस्तों, विश्व की, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? सबसे बड़ा डेल्टा तो कौन सा है दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। सुंदरबन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। अब इससे रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेंगे। सुंदरबन डेल्टा भारत बांग्लादेश में स्थित विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है और यह जो डेल्टा है वो ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी के जो संगम से मिला हुआ डेल्टा है और इसको अब यूनेस्को की विश्व धरोहर में भी शामिल कर लिया गया है। क्वेश्चन नंबर बारह दोस्तों देख लेंगे।
विश्व अगर बात करेंगे विश्व का सबसे बड़ा जो द्वीप समूह कौन सा है, वहाँ पर नदी द्वीप समूह की बात हो रही थी, यहाँ पर केवल द्वीप समूह, सबसे बड़ा जो द्वीप समूह है विश्व का वह है दोस्तों इंडोनेशिया। कौन सा है? इंडोनेशिया दोस्तों है। और इंडोनेशिया से रिलेटेड कुछ तथ्यों को हम पढ़ लेंगे। दोस्तों इंडोनेशिया गणराज्य ओशिनिया में स्थित एक विशाल देश है। कहाँ पर स्थित दोस्तों? ओशिनिया में स्थित एक विशाल देश है, जिसकी राजधानी क्या है? जकार्ता है। दुनिया का चौथा सबसे अधिक आबादी वाला और दुनिया का सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला देश है। और इस देश की अगर सीमा की बात की जाए तो सीमा प-, जो पपुआ न्यू गिनी और तिमोर और मलेशिया के साथ में दोस्तों लगती है। इसका जो पड़ोसी देश है वो कौन सा? सिंगापुर, फिलीपींस, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। क्वेश्चन नंबर 14 दोस्तों देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अधिकतर एग्जाम में आता है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो विश्व की सबसे लंबी नदी दोस्तों कौन सी है? लंबी नदी की बात की जाए तो नील नदी है और नील नदी से इंपॉर्टेंट तथ्यों को हम देख लेंगे। नील नदी का जो नाम ग्रीक शब्द के नीलो शब्द से बना हुआ है। किससे बना हुआ दोस्तों? नीलो शब्द से बना हुआ है। दिखा देंगे इसको थोड़ा सा। तो ये बना हुआ है नील नदी का नाम जो ग्रीक शब्द के नीलोस से लिया गया, जिसका अर्थ होता है घाटी। नील नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी, जिसकी लंबाई 6650 किलोमीटर है दोस्तों। अगर नील नदी की बात करेंगे तो लगभग 11 देशों से होकर के नील नदी गुजरती है। कितने देशों से होकर के दोस्तों? 11 देशों से होकर के नील नदी गुजरती है। 11 देशों से नील नदी होकर गुजरती है दोस्तों। बात करेंगे अगर नील नदी अफ्रीका की सबसे बड़ी झील दोस्तों कौन सी? विक्टोरिया झील से निकलकर सहारा मरुस्थल के पूर्व भाग को पार करती हुई भूमध्य सागर के उत्तर में जाकर के गिरती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 15 देख लेंगे दोस्तों, विश्व की सबसे बड़ी नदी चौड़ाई और बहाव की दृष्टि से कौन है दोस्तों? चौड़ाई और बहाव की दृष्टि से कौन सी है? वो है दोस्तों अमेजन नदी। अगर चौड़ाई के हिसाब से देखें, लंबी नदी कौन सी है? वो नील नदी है। लेकिन अगर चौड़ाई और बहाव की स्थिति में देखेंगे तो वो कौन सी नदी है दोस्तों? सबसे बड़ी नदी है अमेजन नदी। अब इसके हम तथ्य को देख लेंगे। इसमें देखेंगे अमेजन नदी की अगर लंबाई की बात की जाए तो 6200 किलोमीटर है से लेकर के 7000 किलोमीटर तक मानी जाती है। इस, अ, इसी इसको क्या कहते हैं? दुनिया की सबसे जो है चौड़ी और बहाव की स्थिति में, अ, सबसे चौड़ी नदी कहा जाता है। अमेजन नदी की अगर बात की जाए तो अमेजन नदी घाटी अमेरिका के 8 देशों में फैली हुई है। ब्राज़ील, पेरू, इक्वाडोर, कोलंबिया और वेनेजुएला, गुयाना और सूरीनाम के अलावा फ्रेंच गुयाना तक अमेजन नदी की धारा बहती है दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर 16 देख लेंगे, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सबसे गहरी झील जो है वो बैकाल झील है जो कि रूस में स्थित है। और इसके इंपॉर्टेंट तथ्य को देख लेंगे दोस्तों। तो बैकाल झील दुनिया की, बैकाल झील दुनिया की सबसे प्राचीन झील है। सबसे प्राचीन झील कौन सी है दोस्तों? बैकाल झील है। और सबसे गहरी झील भी कौन सी है? बैकाल झील है। यह जो झील है वो 3 करोड़ वर्ष से लगातार बनी हुई है और इसकी औसतन गहराई की बात की जाए तो 644.4 मीटर इसकी औसतन गहराई है दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, कैस्पियन सागर विश्व की सबसे ज़्यादा पानी वाली झील कौन सी है? वो कैस्पियन सागर है। वह क्या हो, वह बैकाल का, और ये बैकाल का अगर बात की जाए तो ये कौन सी है? दूसरे नंबर पर आती है दोस्तों। कैस्पियन सागर सबसे ज़्यादा पानी वाली झील है, लेकिन अगर बात की जाए दूसरे नंबर पर कौन सी आती है तो दूसरे नंबर पर बैकाल झील आती है। बहुत गहरी है और दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा इसमें पानी है दोस्तों। और देखेंगे दोस्तों तीसरा फैक्ट, क्योंकि कैस्पियन सागर का जो पानी है वो कैसा है दोस्तों? खारा है। इसीलिए अगर हम बैकाल की बात करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है दोस्तों, अगर हम बैकाल की बात करेंगे, यहाँ पर बेकार हो गया है, तो यहाँ पर अगर हम बैकाल की बात करेंगे तो दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की जो झील है वो कौन सी दोस्तों? बैकाल झील है। अब दोस्तों देख लेंगे क्वेश्चन नंबर 17, सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो ये नदी है दोस्तों राइन नदी, बहुत ही व्यस्त नदी कही जाती है। और इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को देख लेंगे दोस्तों। राइन नदी की बात की जाए तो राइन नदी यूरोप की कई देशों से होकर बहने वाली नदी है। राइन नदी को सबसे जो व्यस्तम नदी का दर्जा दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर अधिकतर व्यापार इसी अंतर्राष्ट्रीय मार्ग से होता है। राइन नदी स्पेशली स्विट्जरलैंड से निकलकर ऑस्ट्रिया, जर्मनी, फ्रांस की सीमा का भी निर्माण करती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18 देख लेंगे, सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? सबसे बड़ी ताजे पानी की झील तो वो झील है दोस्तों सुपीरियर झील। ताजी पानी की झील कौन सी है दोस्तों? सुपीरियर झील। इंपॉर्टेंट तथ्य इसके देख लेंगे दोस्तों। दुनिया की सबसे बड़ी जो ताजे पानी की झील सुपीरियर झील है, यह कहाँ पर स्थित है? उत्तरी अमेरिका में स्थित है सुपीरियर झील। दोस्तों अगर बात करेंगे सुपीरियर झील की तो ये उत्तर में कनाडा का जो कोटा ऑन्टारियो और अमेरिका का जो मिनीसोटा राज्य इसी में पड़ता है।
क्वेश्चन नंबर 19 की बात करेंगे, विश्व का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कौन सा है? सबसे बड़ा हवाई अड्डा दोस्तों कौन सा है? तो अगर विश्व में सबसे बड़े हवाई अड्डे की बात की जाए तो वो सऊदी अरब में स्थित है, जो किंग फहद के नाम से जाना जाता है दोस्तों। इसके इंपॉर्टेंट तथ्य देख लेंगे। सऊदी अरब का किंग जो फहद एयरपोर्ट है दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है और इसे यदम्मा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। अमेरिका का जो डेनवर एयरपोर्ट है वो दुनिया का दूसरा, डेनवर कौन सा है दोस्तों? दुनिया का दूसरा एयरपोर्ट माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, दुनिया का, दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग कौन सी है? तो सबसे ऊंची जो बिल्डिंग है दोस्तों वो है बुर्ज खलीफा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो कि दुबई में स्थित है। और इसके इम्पोर्टेंट तथ्य भी हम दोस्तों देख लेंगे कि जो दुबई में स्थित विश्व की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा है, इसकी अगर ऊंचाई की बात करें तो 838 मीटर इसकी ऊंचाई है, जो कि अगर एल्पिल टावर की तुलना करें तो इसके 3 गुना में है। छः साल से, अ, अ, इसको बनाने में लगभग छः साल लगे और इसमें लगभग करीब 8 अरब डॉलर का खर्च आया दोस्तों। कितना खर्च आया? 8 अरब डॉलर का खर्च आया। तो ये प्रश्नों की सीरीज दोस्तों यहीं पर समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं और अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी ज्ञान मिला हो तो प्लीज़ और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो उन तक पहुंच सके। So thank you for watching this video.